हेलो बच्चों, मैं प्रिया राठौर विदाउट ई स्वागत करती हूँ आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर। और जैसा कि आपको पता है कि हम लेकर आए हैं आपके लिए क्लास 9th चैप्टर 6 का L2, जो कि स्टार्ट हुआ है अभी हमारा नया नया फ्रेश फ्रेश। क्या है चैप्टर फ्लो आपको पता ही है, ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं पादप ऊतक के बारे में। अगर आपको पता हो, हमने लास्ट टाइम जो प्रैक्टिकल किया था उसमें हमने रूट टिप पे मैंने आपको बताया था कुछ स्पेशल टाइप की कोशिकाएं होती हैं जो विभाजित होती है, क्योंकि सारी कोशिकाएं विभाजित नहीं होती। उसी के आधार पर हम पादपों के ऊतकों को दो भागों में बांटते हैं। एक होते हैं विभज्योतक, जिसके बारे में मैंने जिक्र किया था, और दूसरा होता है स्थायी उत्तक जो विभाजित नहीं होते। ठीक है, एक्सेप्शन सब में ही है। तो विभज्योतक जो लिखा हुआ है आपको नाम से क्लियर हो रहा होगा, जो विभाजित हो सकते हैं, और स्थायी उत्तक जो परमानेंट होते हैं जिनको कहीं इधर उधर विभाजित नहीं होना होता। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो विभज्योतक के बारे में पढ़ेंगे और स्थायी उत्तक का थोड़ा सा पोर्शन पढ़ेंगे। क्या है विभज्योतक? विभज्योतक की कोशिकाएं अत्यधिक क्रियाशील होती है, उनके पास बहुत अधिक कोशिका द्रव्य, पतली कोशिका भित्ति और स्पष्ट केंद्रक होते हैं। ठीक है, इनके पास रसधानी नहीं होती। क्या स्पेशलिटी होती है कि जो भी विभज्योतक की कोशिकाएं होती है, ऐसा उनमें क्या है जिसकी वजह से वो विभाजित हो रही है और स्थायी उत्तक विभाजित नहीं हो रहे? तो उसका रीजन है कि विभज्योतक की जो कोशिकाएं, हमने पादप कोशिका पढ़ी है। अब पादप कोशिका में भी कोशिका के प्रकार हैं ऊतक के। ऊतक किसे कहते हैं? कोशिकाओं से मिलके। तो भाई है तो ऊतक में कोशिका ही, तो केंद्रक होगा इसमें, इनके पास भी केंद्रक है, लेकिन इनमें क्या है, अगर आपको याद हो तो मैंने कहा था कि पादप कोशिका में रसधानियां जो हैं वो बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं, है ना। लेकिन विभज्योतक कोशिकाओं की जो कोशिकाएं हैं, विभज्योतक ऊतक पादप में ही है, ठीक है। तो पादप में जो विभज्योतक की कोशिकाएं हैं इनकी रसधानियां हैं ही नहीं, या हम बोल सकते हैं कि बहुत कम है, क्योंकि नॉर्मल जो हमने सेल देखी थी उसमें हमने कहा था कि बड़ी सी रसधानी होती है, ऐसी बनाई थी हमने और केंद्रक को साइड में बनाया था, अगर आपको याद है। तो एक तो ये स्पेशलिटी है कि इनमें क्या नहीं है, रसधानियां नहीं है। इनका जो कोशिका द्रव्य है वो बहुत ही क्या है, अधिक है। अब रसधानी नहीं है तो जगह कौन घेरेगा, जगह कोशिका द्रव्य घेरेगा, लंबा चौड़ा फैल कर मस्त, ठीक है, ये रहेगा इनमें।
और इनकी कोशिका भित्ति कैसी रहेगी? पतली, मतलब जनरल जो पादप कोशिका है उससे इनकी कोशिका भित्ति पतली रहेगी। अब आपको पूछ लिया जाए कि विभज्योतक है क्या, तो इसकी परिभाषा मैं दे चुकी हूँ। ऐसी कोशिकाएं जो विभाजन करने की क्षमता रखती हैं विभज्योतक कोशिकाएं या विभज्योतक ऊतक कहलाता है। ठीक है, ऊतक वही है कोशिकाओं का समूह। तो ये हो गई विभज्योतक कोशिकाएं, इनमें रसधानियां नहीं होगी। अब विभज्योतक कोशिकाओं के प्रकार होते हैं। उससे पहले अगर हम एक चीज समझना चाहें तो आप ये समझ सकते हैं कि विभज्योतक कैसा है, मतलब कैसे विभाजित होता है। तो विभाजित होने वाली कोशिकाएं कई प्रकार से विभाजित होती है। देखो दो तरह का होता है, एक होता है अपनत विभाजन, ये आपकी बुक में नहीं है लेकिन इसको समझ लोगे क्योंकि आगे वो अचानक अपनत का नाम दे देगा और आपको बताएगा भी नहीं कि ये क्या था, ठीक है। और दूसरा होता है परिणत विभाजन, ये होता है एंटी क्लाइनल, क्लाइनल, ठीक है, एंटी क्लाइनल डिवीजन, और ये है पेरिक्लाइनल। क्या होता है इन दोनों में डिफरेंस कि अगर मान लो ये एक कोशिका है तो इसमें अगर कोशिका के लंबवत यानी परपेंडिकुलर, लंबवत समझते हैं ना, मैथ्स पढ़ते हैं 90 डिग्री पे अगर विभाजित होती है कोशिका, जैसे कोशिका ऐसे विभाजित हुई, कोशिका विभाजन हम पढ़ चुके हैं ना, समसूत्री अर्धसूत्री, वो कोई लेना देना नहीं। अभी हम जो बात कर रहे हैं वो समसूत्री विभाजन की बात कर रहे हैं, मतलब जो कोशिकाएं विभाजित हुई यहाँ से ऐसे दो कोशिकाएं अलग हो गई, मतलब विभाजन में पहले मैंने बोला संकीर्ण बनता है, तो मान लो ये संकीर्ण बना और विभाजन ऐसा हुआ तो दो कोशिकाएं बनी, कैसी बनेगी, एक ये और एक ये, फिर इसमें विभाजन होगा, फिर कोशिकाएं बनेगी, है ना। फिर मान लो ये दो कोशिकाएं फिर से विभाजित हो गई, कौन से विभाजन की वजह से, अपनत। अपनत कैसा विभाजन होगा, कोशिका के लंबवत विभाजन होता है, ठीक है। ये, ये कोशिकाएं फिर से विभाजित हो गई। अब जो कोशिकाएं बनेगी वो कैसी बनेगी, कुछ ऐसी, चार बना दूं। इससे क्या होगा, अपनत विभाजन से पादप की लंबाई में वृद्धि होती है, मतलब लंबा होता है। एक देख रहे हो आप, रो बन रही है, एक पंक्ति बन रही है, तो इसमें क्या होता है, पंक्तिवत रूप से होता है ये।
या पंक्तिवत रूप से क्या होती है, वृद्धि, जिसको हम बोलते हैं लंबाई में वृद्धि हो रही है, हाइट बढ़ेगी प्लांट की अपनत विभाजन से। अब कोशिका ऐसी है तो हमने ऐसा बताया, मान लो अभी कोशिका में लंबवत विभाजन यहाँ से, ये भी तो लंबवत ही हुआ, कोशिका के तो लंबवत है। अगर आपको इधर से देखना चाहो तो इस कोशिका को अगर मैं ऐसे घुमा दूं, जैसे मैंने अभी घुमा दिया, और यहाँ से विभाजन करवाऊं तो भाई ये कैसी रो बनेगी, ऐसी बनेगी, एक के ऊपर एक के ऊपर एक। अगर इसमें बार बार ऐसे विभाजन हो रहे हैं तो, तो रो बनती है लंबाई में या चौड़ाई में, चौड़ाई में नहीं लंबाई में ही बोल सकते हैं आप, लंबाई में वृद्धि होती है। परिणत, देखो परि, परि का मतलब परिधि, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, मान लो ये कोशिका है, ठीक है, इसमें क्या होता है, कोशिका जैसे ये ऐसी कोशिका है, इसमें परिधि पर ऐसे विभाजित होगी, ऐसे, जैसे आपको तने में समझाऊंगी ना तो आप समझ जाएंगे। इसमें अनुप्रस्थ विभाजन होता है, इसमें क्या होता है, कोशिका के लंबवत विभाजन होता है। इसमें कैसा होगा, अनुप्रस्थ, इसमें लंबवत, परपेंडिकुलर। जैसे ये एक तना है, तने को मैंने कहाँ से काट दिया, ऐसे, ये तना था, इसको ऐसे काट दिया, ऊपर से हम देखेंगे तो गोल दिखेगा, इसमें कोशिकाएं हैं। मैं बड़ी बना रही हूं ताकि आपको विभाजन बता सकूं, ठीक है। अब अगर ये कोशिकाएं कैसे विभाजित हो, लंबवत तो कैसा होगा, अगर हम इसको यहां से इस तल पे काटें, मतलब अगर मैं इसको यहां से ऐसे काटूं जैसे मैंने व्हाइट बनाया, तब तो ये कैसा विभाजन है, अपनत विभाजन है। लेकिन मैं ऐसे नहीं काट रही, इसको मैं यहाँ पे बना दूं। अपनत विभाजन को आप तने में देखोगे तो आपको कैसा दिखेगा, ऐसा विभाजन, ऐसे कोशिकाएं, मतलब क्या होगा, ऐसे चौड़ाई में वृद्धि होगी। अपनत विभाजन में ऐसा नहीं होता। अपनत विभाजन में क्या होगा, विभाजन कैसे होगा, ऐसे, ये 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 ये। अब ये बाहर की तरफ बनेगी, जो नई कोशिकाएं बनेगी वो क्या होगा, अंदर या बाहर की तरफ बनेगी, अंदर बनी तो भी बाहर बनी तो भी तने की क्या होगी, चौड़ाई में वृद्धि होगी, मोटाई में वृद्धि होगी, ठीक है। तो इसमें क्या होती है, पंक्ति नहीं बनती, एक के बाद एक के बाद एक के बाद पंक्ति नहीं बनती, क्या बनता है, पूरा समूह बनता है, पूरी परिधि बनती है। इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, परिणत विभाजन बोलते हैं। जब भी आप लंबाई वाली की बात करते हैं तो अपनत विभाजन होता है, और जब चौड़ाई में करेंगे, अभी बताएंगे विभाजन होगा, द्वितीयक वृद्धि होगी, तब ये चौड़ाई में वृद्धि करती है। इतना डिटेल आपको नहीं पढ़ना है, बस आप ध्यान रखो कि इन कभी दोनों भी होते हैं एक साथ, तब लंबाई और चौड़ाई दोनों में वृद्धि होती है, लंबाई इंटू चौड़ाई, है ना, मैथ्स का सूत्र बन गया अभी।
चलो, प्रकार कौन कौन से होते हैं? तो विभज्योतक की कोशिकाएं अपनी स्थिति के आधार पर, देखो विभज्योतक कोशिकाएं आप और थोड़ी हायर क्लास में जाओगे तो और प्रकार देखने को मिलेंगे, लेकिन हम यहाँ पे 9th क्लास में सिर्फ स्थिति के आधार पर पढ़ रहे हैं कि ये कहाँ कहाँ होती है। इसका थोड़ा सा आइडिया मैंने आपको लास्ट क्लास में दिया था। पहली होती है शीर्ष विभज्योतक कोशिकाएं, दूसरी होती है पार्श्व विभज्योतक कोशिकाएं और तीसरी है अंतर्विष्ट कोशिकाएं। क्या होती है ये? मान लो हमारा एक प्लांट है, उसका तना है, रूट भी बोल सकते हो, है ना, जड़ भी बोल सकते हो, मैंने तना माना। विभज्योतक कोशिकाएं जैसा मैंने प्रैक्टिकल में बताया कि कहाँ पे प्रेजेंट होती है, टिप पर प्रेजेंट होती है यहाँ पे, और इनकी विभाजन से क्या होती है, पादप के लंबाई में वृद्धि होती है। किसमें वृद्धि होगी? लंबाई में। दूसरी होती है पार्श्व कोशिकाएं। पार्श्व कोशिकाएं होती हैं यहाँ पर ऐसे इस जगह पे, मैं इतनी बना रही हूँ मतलब पूरी जगह है ना, वो तो आपको समझाने के लिए सब मिक्स नहीं हो जाए, ऐसे पार्श्व में होती है, इनको पार्श्व कोशिकाएं कहते हैं। तीसरी होती है इंटर, अ, अंतर्विष्ट कोशिकाएं। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, क्योंकि विभज्योतक को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मेरिस्टेमेटिक। विभज्योतक कोशिकाएं के प्रकार पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। ये कैसी हैं? लेटरल, क्योंकि पार्श्व है, पार्श्व विभज्योतक कोशिकाएं, ये शीर्ष। और तीसरी होती है इंटरकैलरी, यानी कि अंतर्विष्ट कोशिकाएं, ये वाली। ये कहाँ होती है? ये सब में नहीं होती, ये जिसमें पर्व व पर्व संधियां पाई जाती है। अब पर्व व पर्व संधियां क्या होती है? गन्ना देखा है किसी ने, और दूसरे पौधे भी देखे, लेकिन गन्ने में आपको अच्छे से दिखेगी इसलिए वो एग्जाम्पल। गन्ने में हर थोड़ी दूर पर ऐसी लाइंस होती है, ऐसी। ये जो मोटा मोटा सा होता है गन्ने का एक पार्ट है ना, और फिर थोड़ा सा टुकड़ा होता है वो सीधा होता है, फिर वो मोटा मोटा सा पार्ट होता है जहां से कुछ कुछ जड़े जैसी आपको संरचनाएं भी दिखाई देती है, है ना, निकली हुई ऐसी। इसके बारे में भी पढ़ेंगे क्या होती है। ये जो मोटा भाग होता है उसको हम बोलते हैं पर्व संधि। सब जान लो, ये बाद में कोई नहीं पढ़ाएगा। और ये जो बीच का पार्ट होता है उसको बोलते हैं पर्व, इसको तो बोलते हैं नोड इंग्लिश में, और इसको बोलते हैं इंटरनोड। तो ये जो अंतर्विष्ट कोशिकाएं होती हैं कुछ पादपों में पर्व संधियों पर पाई जाती है, मतलब यहां पे कहीं इधर।
पर्व संधियों या पर्व में बीच में कहीं पाई जाती है। इनसे क्या होगा, इनसे भी यही होता है, इनसे चौड़ाई में, गन्ने की चौड़ाई में वृद्धि होगी, ये इसका इंटरनोड बढ़ेगा, है ना, ये वाली जगह को लंबाई में बढ़ाने के लिए, भाई ऊपर वाली लंबाई तो ये बढ़ा देगा, ये तो चौड़ाई बढ़ाएगा जो पार्श्व वाला है, मोटाई या चौड़ाई बनाएगा, पर इनकी वृद्धि कैसे होगी, क्योंकि एपिकल मेरिस्टेम यहाँ नहीं है ना, वो वाला एपिकल वाला तो एपिकल पे है, तो यहाँ पे जो नोड का बढ़ना है, मतलब गन्ने का जो पर्व और पर संधियां हैं उनको बढ़ने और मोटाई में बढ़ाने में कौन हेल्प कर रहा है, ये वाली इंटरविष्ट या सॉरी अंतर्विष्ट या इंटरनोड, ठीक है। तो ये कोशिकाएं कौन सी है, अंतर्विष्ट इंटरकैलरी एपिकल मेरिस्टेम, एम मतलब मेरिस्टेम, एक बार मैंने लिख दिया है वहां पे। चलिए अब पढ़ लेते हैं। प्ररोह के शीर्षस्थ विभज्योतक एवं जड़ों और तनों की वृद्धि वाले भाग में विद्यमान रहता है। ये बात हम बोल चुके हैं कि जो भी होगा, जड़ होगा या तना, कुछ भी है, दोनों के ऊपर शीर्ष पर प्रेजेंट होगी। इसीलिए जब हमने प्याज की जो टिप थी वो काट डाली, मतलब ऊपर वाला पोर्शन काट डाला, तो हमने एक्चुअली हमने तो पूरा ही काट दिया था, अपने प्रैक्टिकल में देखा हो तो हमने ये भी काट दी, ये भी काट दी, और ये तो थी नहीं उसमें, तो कुछ भी उसमें वृद्धि नहीं हुई, ठीक है। दूसरी है पार्श्व वाली जो साइड में होती है, तने की परिधि, परिधि मतलब वही जो मैंने आपको बताया, ये परिधि है जिसमें पेरिक्लाइनल डिवीजन से चौड़ाई मोटाई में वृद्धि होगी। मूल में वृद्धि पार्श्व विभज्योतक यानी जिसको क्या कहते हैं, कैम्बियम भी कहते हैं, ये नाम याद रखें, कई बार कैम्बियम यानी एधा, एधा बोलते हैं इसको हिंदी में, एधा लिखा हुआ भी आ सकता है, उसमें पार्श्व विभज्योतक होता है के कारण होती है, अभी आएगा आगे नाम। इंटर अंतर्विष्ट यानी कि इंटरकैलरी जो सेल्स मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता है, कुछ पादपों में पर्व संधियों के पास पाए जाते हैं। तो आपको बात समझ में आ गई कि क्या तीन प्रकार की, ऐसा शायद आपके एनसीईआरटी में डायग्राम बना हुआ है, मैंने आपको थोड़ा सा उसको और अच्छे से समझा दिया, वहां पे सिर्फ बताया है कुछ कुछ। अब बात करते हैं स्थायी उत्तक की, कि स्थायी उत्तक क्या है। तो हमने बात की कोशिका विभाजन की, ठीक है। विभज्योतक कोशिकाएं जिनमें विभाजन की क्षमता पाई जाती है वो विभज्योतक कोशिकाएं यानी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहलाता है। जिनमें, जिन ऊतकों में या कोशिकाओं में विभाजन होना बंद हो जाता है, मतलब ये परमानेंट हो जाती है, क्या कहते हैं इसको, टिश्यू।
इनका काम परमानेंट हो गया। जैसे जब आप अभी पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, है ना, सर खपा रहे हैं, तो अभी आप कैसी पोजीशन में हैं? विभज्योतक की कोशिकाओं में। जिस दिन आप जो चाहते हैं वो बन जाएंगे, लाखों रुपए कमा रहे होंगे, तब आप क्या हो जाएंगे? परमानेंट हो जाएंगे कि भाई अब बहुत पढ़ लिया, अब नहीं पढ़ना भाई, बहुत कमा लिए हम, इतना बहुत है हमारी ज़िंदगी के लिए, ऐसा बोलेंगे, है ना। तो वो होते हैं परमानेंट या स्थायी। तो इनका जीवन से क्या हो गया है? मोह खत्म हो गया है, तो ये स्थायी हो जाती है, परमानेंट, एक जगह पे क्या हो गई, सेटल हो गई। ऐसा आप लोगों के लिए भी ले सकते हैं कि जब उनको जॉब नहीं मिलती तो कभी बॉम्बे रह रहे हैं, कभी दिल्ली रह रहे हैं, कभी पटना रह रहे हैं, फिर जब उनकी एक जगह गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी तो वो उस जगह पे मकान बना लेंगे, सेटल हो जाएंगे। वैसा ही का कुछ हाल इनका है। तो जब विभज्योतक कोशिकाएं एक जगह पे, जहाँ पे भी उनको, जहाँ जो काम होता है, क्योंकि उत्तक के तो बहुत सारे काम होते हैं भाई, जाइलम का काम जल ले जाना है, फ्लोएम का काम पानी ले जाना है, पत्तियों में जो उत्तक है उनका काम खाना बनाना है, तो वो जब जगह पे पहुंच जाएंगी विभाजन के बाद, तो वो किस में बदल जाती हैं? स्थायी उत्तक में बदल जाती हैं। कुछ ऐसी कोशिकाएं भी होती हैं जो स्थायी उत्तक बनने के बाद वापस विभज्योतक में भी परिवर्तित हो जाती हैं। पढ़ेंगे उसके बारे में, बस अभी थोड़ा सा ध्यान रखें। तो कुछ कोशिकाएं एक विशिष्ट कार्य करने के लिए स्थायी रूप आकार में परिवर्तित हो जाती है। इस क्रिया को विभेदीकरण कहते हैं। इसको समझते हैं जरा, विभेदीकरण को क्या कहते हैं? डिफरेंशिएशन, ठीक है, या डिफरेंशिएट हो जाना, विभेदीकरण हो जाना, ठीक है। तो इनको बोलते हैं स्थायी ऊतक। विभज्योतक कोशिकाएं विशिष्टीकृत, मतलब कोई विशेष स्पेशल टाइप की होकर विभिन्न प्रकार के स्थायी उत्तक का विकास करती है। मैंने कहा कि जो विभज्योतक कोशिकाएं जगह पे पहुंच जाती हैं उनको पता चल जाता है हमको यहाँ सेटल होना है, वहाँ सेटल हो जाती है, वही कोशिकाएं बाद में क्या बनाती हैं? स्थायी उत्तक बनाती हैं। अब कैसे बनाती है वो देख लेते हैं। देखो, मान लो आप अपना एग्जाम्पल लो, पाद या पादपों का भी ले सकते हो कि ये बीज है, बीज में से पहले रूट निकली है ना, इससे तो रूट निकल जाएंगी, और इससे जो है वैसे दूसरी जगह से निकलता है, मैं यहाँ से बता रही हूँ, प्लांट निकला, प्लांट में लीफ बनी। तो पहले बीज में कितनी कोशिकाएं थी? एक कोशिका थी, है ना। फिर वो क्या हुआ, उसमें विभाज-, विभाजन हुआ, तो मतलब उसमें अभी कौन सा टिश्यू मिल रहा है? विभज्योतक टिश्यू मिल रहा है, विभज्योतक पाया जा रहा है, है ना। विभाजन हो रहा है क्योंकि अभी पूरा तना बनाना है, पत्ती बनानी है, सब कुछ बनाना है। अब ये बीज पूरा जो है ये क्या हो गया, पूरा ट्री में या प्लांट में बदल गया, ये इसकी रूट, ठीक है। विभाजन हुआ विभज्योतक ने सब जगह। अब जिन कोशिकाओं को या ऊतक की अगर बात करें, पत्तियों में पहुंचना था वो पत्तियों में पहुंच गए, विभाजन हो हो के हो हो के हो हो के। तने में पहुंचना था वो तने में पहुंच गए, जड़ में पहुंचना था वो जड़ में पहुंच गए। अब वहां पे उनके कुछ पर्टिकुलर काम है, जैसे पत्ती के जो कोशिकाएं हैं उसका बनाना, खाना बनाना काम है, अब उनको जिंदगी भर खाना ही बनाना है। जड़ों का जो काम है वो अवशोषण करना है, जिंदगी भर जड़ों को क्या करना है, अब अवशोषण करना है जब तक जिएंगे। गाना याद आ रहा है क्या? नहीं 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 आ रहा, ठीक है। तो ये जो है, और तने में जो है, मतलब जो मैंने कहा था कि क्या होती है, जाइलम और फ्लोएम कोशिकाएं होती है। अब ये क्या होती है, देखो तने में पानी, जड़ तो क्या करती है, खाना अवशोषित करती है, खाना सॉरी पानी अवशोषित करती है। इस पानी को पूरे पेड़ में पहुंचाना है, उस पेड़ में पहुंचाने का काम एक ऊतक करता है जिसको हम बोलते हैं जाइलम। जल से ज याद करो, ठीक है, जल को पहुंचाना है तो जाइलम। ऐसे ही पत्तियां खाना बना रही है, इस खाने को यानी फूड को, खाने को क्या कहते हैं, फूड, फूड को पूरे पौधे में पहुंचाना है तो वो काम करता है फ्लोएम, एक टाइप का ऊतक है। ये आगे सब आने वाले हैं नाम, फ्लोएम, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम जल, ज से जल, और फ्लोएम फ से फूड, ऐसे याद रखो, तो फूड पहुंचाता है। तो अब ये जब तने में चली गई ये ऊतक कोशिकाएं, अब इनको पता है कि मेरे को जल पूरी जिंदगी भर बस यही जल ट्रांसफर करना है। फ्लोएम को पता है मुझे पूरी जिंदगी भर पत्तियां खाना बना बना के दे रही है, वो पहुंचाना है। तो इनको क्या पता चल गया, अपना परमानेंट काम पता चल गया। तो अब ये किस में परिवर्तित हो जाएंगी, स्थायी उत्तक में, परमानेंटली स्थायी उत्तक, स्थायी उत्तक। पर सारे पौधों की कोशिकाएं स्थायी उत्तक नहीं होती है। मैंने कहा कुछ विभज्योतक भी आती है, जैसे अभी दो तीन हमने देखी, और कुछ ऐसी कोशिकाएं भी होती है जैसे जाइलम और फ्लोएम के बीच बीच में कई ऐसी कोशिकाएं हैं जो बाद में समय आने पर क्या होगी, विभज्योतक कोशिकाओं में परिवर्तित हो जाती है, चेंज कर लेती है। जैसे अभी मैंने कहा कि गवर्नमेंट जॉब लग गई है ना, अभी तो आप खुश हो, अरे हाँ हमरे तो चालीस हजार पचास हजार रुपये आ रहे हैं, हम तो बहुत खुश हैं भाया। अब आपने को लगा कि आपका पड़ोसी जो है वो सेम आपकी पड़ोसी छोड़ दो, आपके ऑफिस में एक साथ में काम कर रहा था, वो भी परमानेंट था, स्थायी था, है ना। उसको लगा कि यार मैं थोड़ा सा एक क्लास और पढ़ लेता हूँ, मतलब मैं एमएससी, बीएससी या एमए कर लेता हूँ तो मेरा प्रमोशन हो जाएगा। उसने कर लिया, एग्जाम दिया, प्रमोट हो गया, वो आपका ऑफिसर बन गया।
अभी आपका दिमाग खराब, अरे यार मेरे को तो ये पता ही नहीं था, अब मैं भी क्या करूंगा, मैं भी वो डिग्री करूंगा और मैं भी उसके जैसा ऑफिसर बनूंगा। तो अब आप स्थायी उत्तक से वापस किस में कन्वर्ट हो जाओगे, विभज्योतक उत्तक में, कि वापस पढ़ना शुरू, चलो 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 वापस एग्जाम देंगे, दस तरह की किताबें लाओगे, पढ़ोगे, इसको बोलते हैं कन्वर्टेशन। लेकिन ये सभी कोशिकाओं में नहीं होता, मैंने कहा कुछ कोशिकाओं में, जिसका एक नाम वहां पे आया था, मैंने आपको बताया था एधा। एधा कोशिकाएं ऐसी कोशिकाएं होती हैं जो स्थायी होती हैं और बाद में वापस विभज्योतक हो जाती है। ये सब आने वाला है आगे चैप्टर में, चिंता नहीं करो बिल्कुल भी, सब पढ़ेंगे, सबको पढ़ेंगे और सब पढ़ेंगे, किसी को बुरा नहीं मानने देंगे, ना एधा बुरा मानेगी ना स्थायी उत्तक। ठीक है, आ गई बात समझ में कि कैसे विभज्योतक स्थायी उत्तक में बदलता है और कई बार स्थायी उत्तक वापस विभज्योतक जब उसकी भूख बढ़ जाती है। चलो बात समझ में आई। ऐसा ही इंसानों में भी, ये सभी बहुकोशिकीय जीवों में होगा, लेकिन हम में क्या है, हम इंसानों में इन कोशिकाओं को मेरिस्टेमेटिक यानी विभज्योतक, परमानेंट टिश्यू तो होते हैं हमने, स्थायी उत्तक तो स्थायी उत्तक के नाम से ही जाने जाते हैं हमें, लेकिन हमें जो है वो विभज्योतक की कोशिकाएं नाम का कोई उत्तक नहीं है, उसको कोई और नाम दे रखे हैं, है ना, ये नाम नहीं दे रखा विभज्योतक। वो भी पढ़ेंगे, एनिमल सेल के बारे में भी पढ़ेंगे, एनिमल टिश्यू के बारे में भी पढ़ेंगे, चिंता मत करो। तो ये था। अब इसके साथ आपको एक प्रैक्टिकल दे रखा है, है ना, वो प्रैक्टिकल और उससे जुड़ी चीजें हम जो है अगली क्लास में करेंगे, क्योंकि इसके साथ वो थोड़ा पॉसिबल नहीं हो पाता। तो देखा आपने आज हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा क्या क्या चीज़ें, छोटा सा एक चीज़ पढ़ी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे इनका बहुत काम है। विभज्योतक पढ़ा है, विभज्योतक में क्या स्पेशलिटी होती है ये पढ़ी है, और अपनत और परिणत विभाजन क्या होता है, कैसे चलता है वो, क्योंकि इसके बारे में आगे आने वाला है, ये पढ़ा हमने। प्रकार पढ़ लिया हमें, इन तीनों को आपको याद रखना है, आपकी बुक में एक पैराग्राफ में दे रखा है, लेकिन मैंने उसको थोड़ा सा पॉइंट बना के आपको दिखा दिया ताकि आपको ध्यान रहे कहाँ होता है वो पता चल गया आपको। स्थायी उत्तक जो होते हैं वो कैसे बनते हैं वो बता दिया कि विभज्योतक उत्तक ही बाद में जाके क्या बन जाते हैं, स्थायी उत्तक, जब वो एक विशिष्ट कार्य और आकार में परिवर्तित। इनका आकार भिन्न भिन्न हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि वो क्या काम कर रही है। जैसे मैंने अभी बोला फ्लोएम, तो फ्लोएम कुछ ऐसा होता है, जबकि जाइलम जो है वो कुछ ऐसा षटकोणीय टाइप का दिखेगा आपको। और कोशिकाएं भी अलग अलग होती है, एक प्रकार की नहीं होती, आकार प्रकार सबका भिन्न है। अभी विभज्योतक कोशिकाओं के प्रकार भी हम पढ़ेंगे, स्थायी उत्तक के भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्थायी उत्तक के बारे में हमने पढ़ा। अच्छा, स्थायी कोशिकाएं जो होती हैं या स्थायी उत्तक होती हैं, वो स्थायी उत्तक क्यों है? क्योंकि इनकी कोशिका भित्ति मोटी हो जाएगी, जस्ट उनसे उल्टा हो जाता है। वहां पे कोशिका भित्ति पतली थी, क्रियाशील थी विभज्योतक कोशिकाएं, कोशिका द्रव्य बहुत ज्यादा था और रसधानियां नहीं थी। ये कोशिकाएं जो होती हैं स्थायी उत्तक वाली, वो धीरे धीरे मृत हो जाती है, मैंने बोला ना गवर्नमेंट जॉब लगते ही वो बड़ा खुश, जीवन से मोह माया उठ गई, मृत जैसा निष्क्रिय पड़ा रहता है। एक तरह से आप क्या कह सकते हैं, निष्क्रिय हो जाती है। मृत तो फिर आप बोलेंगे मर गई तो काम कैसे करेगी, निष्क्रिय वर्ड थोड़ा सा सही है, इनएक्टिव हो जाती। हालांकि अभी आगे आप कई कोशिकाओं के लिए मृत वर्ड पढ़ेंगे, लेकिन वो काम कर रही होती है। तो इनएक्टिव हो जाती हैं, इनका कोशिका द्रव्य भी निष्क्रिय हो जाता है और कम भी होता है, और कोशिका भित्ति जो है वो मोटी हो जाती है। ठीक है, तो एक प्रैक्टिकल है इसके साथ जिसको हम अगली क्लास में करेंगे और अच्छे से करेंगे ताकि आपको समझ आए और पता चलेगा आपको कि कौन-कौन सी कोशिकाएं पादपों के अंदर होती है। तो इंतज़ार कीजिए हमारे अगले वीडियो लेक्चर का, क्योंकि उसमें मस्त वाला प्रैक्टिकल आपको दिखाएंगे माइक्रोस्कोप के साथ।